दलित समाज को, आदिवासी समाज को, पिछड़ा समाज को, अति पिछड़ा समाज को दोनों ही गठबंधन मिलकर के दबाने का काम कर रहे हैं। इसका हम नहीं कह रहे हैं, ये bahujan samaj party नहीं कह रहा है, ये बिहार सरकार की कुछ ऐसी नीतियां हैं, कुछ ऐसी कारस्तानियां हैं जो बता रही है कि बिहार सरकार अनुसूचित जाति के लिए और आदिवासियों के लिए कितना सजग है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं citypostlive और मैं हूं आपके साथ हर्षिता प्रताप सिंह। आज bahujan samaj party के बिहार प्रभारी anilkumar ने पटना में प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने जमकर केंद्र सरकार और राज्य सरकार पर निशाना साधा है। साफ तौर पर यह आरोप लगाया है कि ये लोग जानबूझकर अनुसूचित जाति और जनजाति और आदिवासी लोगों को दबाने का काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि nitishkumar और tejasviyadav की अनुसूचित जाति और जनजाति के लोगों से ऐसी कौन सी दुश्मनी है कि ये लोग उन्हें आगे बढ़ने नहीं देते, प्रमोशन लेने नहीं देते। ऐसा लगता है मानो ये लोग डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के संविधान से चलते ही नहीं। क्या कुछ कहते हुए नजर आए bahujan samaj party के बिहार प्रभारी, हम छोड़े जाते हैं आपको उनकी बातों के साथ।
आप सभी को जय भीम है। बिहार सरकार और भारत सरकार जिस तरह से बहुजन समाज पर, बहुजन समाज को आगे बढ़ाने के लिए लगातार कहते हैं कि हम बहुजन समाज को आगे बढ़ा रहे हैं, और ये दोनों मिलकर के, चाहे वो इंडिया गठबंधन हो या एन डी ए गठबंधन, दोनों ही मिलकर के दलित समाज को, आदिवासी समाज को, पिछड़ा समाज को, अति पिछड़ा समाज को दोनों ही गठबंधन मिलकर के दबाने का काम कर रहे हैं। इसका हम नहीं कह रहे हैं, ये bahujan samaj party नहीं कह रहा है, ये बिहार सरकार की कुछ ऐसी नीतियां हैं, कुछ ऐसी कारस्तानियां हैं जो बता रही है कि बिहार सरकार अनुसूचित जाति के लिए और आदिवासियों के लिए कितना सजग है, कितना निष्ठावान है, कितना निष्ठावान है कि कैसे ये दोनों मिलकर के आदिवासी और अनुसूचित जाति को दबाने का काम करती है। रातों रात कैबिनेट की मीटिंग होती है और बिहार गजट ये तेरह तारीख को, तेरह दस को ये जारी कर दिया जाता है। ये हमें ऐसा लगता है कि भारत के संविधान पर काला धब्बा है। ये nitishkumar जी और tejasviyadav की जो सरकार है, ये जो nitishkumar है और tejasviyadav की जो सरकार बिहार में जो चल रही है, ये दोनों ही सरकार काला धब्बा हमारे संविधान पर लगा रही है। ये एक ऐसा गजट है जो हम दलित समाज और आदिवासी समाज की मारने का काम करती है और उन्हें दबाने का काम करती है। यही वह गजट है जिस गजट से बिहार सरकार के आदरणीय मुखिया जो हैं nitishkumar जो हैं, इन्होंने जारी करके कहा कि अब प्रमोशन में जब तक न्यायालय में रोक है तब तक आदिवासी और अनुसूचित जाति को प्रमोशन देने की जरूरत नहीं है, अब जनरल से और ओबीसी से उसको भर लेने की जरूरत है। मतलब सामान्य जाति से प्रमोशन को भर लेना है। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट और पटना हाई कोर्ट ने रोक लगा रखी है और दूसरी तरफ ये कह रहे हैं कि नहीं, अब इसको हम सामान्य लोगों को भर देंगे, प्रमोशन में आरक्षण जो है हम इन सोलह परसेंट अनुसूचित जाति और एक परसेंट आदिवासी को हम अभी नहीं देंगे। ये कौन सा कानून है भाई? हमारा हक और अधिकार आप छीन लेंगे, ये कैसा अधिकार होगा? ये कैसा कानून है? ये कौन सा काला कानून आप बना रहे हैं जहां हमें आप बता रहे हैं कि अब हमें आरक्षण मिलेगा ही नहीं, हमें प्रमोशन में ही आप आरक्षण से बाहर कर देंगे। आप सामान्य कह रहे हैं कि जब हाई कोर्ट से और सुप्रीम कोर्ट से जब फैसला आएगा तो हम आपको फिर से कर देंगे, सबको डाउन कर देंगे। तो अनुसूचित जाति और जनजाति के लोगों से क्या डर है, क्या बैर है आपको, क्या दुश्मनी है उनसे? कौन सी ऐसी दुश्मनी हो गई है जो आप उन्हें आरक्षण नहीं दे रहे हैं, उन्हें प्रमोशन देने से रोक दिया आपने कि प्रमोशन हम देंगे ही नहीं। तो ऐसा लगता है कि tejasviyadav की जो सरकार है और nitishkumar की जो सरकार है, ये सरकार संविधान से नहीं चल रही है, हमारे बाबा साहब का जो संविधान था उससे नहीं चल रही है। ये जो है ये कहीं ना कहीं मनुवादी और सामंतवादी व्यवस्था के साथ जो अपना नया कुछ संविधान बना लिया है, जिस संविधान से चल रहा है, और उस संविधान को इन्होंने रौंदने का काम किया है। आज bahujan samaj party इन सरकारों को स्पष्ट रूप से कहना चाहती है कहना चाहती है कि आप जगिए और ये काला कानून जो आप बना रहे हैं, ये काला कानून अंग्रेजों का कानून था, ये काला कानून आप वापस लीजिए और इस कानून के हिसाब से आप ऐसे संविधान को नहीं बदल सकते हैं और ऐसे नहीं कर सकते। आप निश्चित रूप से संविधान सम्मत बात कीजिए और संविधान के अनुसार जो आरक्षण है उस आरक्षण को आपको देना पड़ेगा और bahujan samaj party उस हक के लिए, उस अधिकार के लिए लड़ने का काम करेगी और जब तक नहीं मिलेगा, अभी हम सरकार को से आग्रह करना चाहते हैं, विनय करना चाहते हैं, bahujan samaj party कहना चाहती है कि आप इस पर विचार कीजिए और इस काला कानून को वापस लेकर के सबों का, जो दलितों का, आदिवासियों का जो हक और अधिकार है उसको दीजिए, उसको छीनने का काम आप मत कीजिए। और नहीं तो bahujan samaj party, अगर आप नहीं इस पर संभलते हैं, नहीं इस काला कानून को वापस करते हैं, तो निश्चित रूप से आंदोलन करने के लिए आप बाध्य करेंगे। ये तो प्रमोशन में आरक्षण की बात है कि हमें प्रमोशन में आरक्षण से बिहार की सरकार ने हमें बंद कर दिया, नहीं देने का काम किया। लेकिन आश्चर्य उससे भी बड़ा है कि जब एन डी ए ने पांच साल में सिविल सर्विसेज परीक्षा में सिविल सर्विसेज परीक्षा में जो आरक्षण के साथ इन्होंने खिलवाड़ किया, ये तो मजाक बना। ये हमारा डाटा नहीं है, ये बिहार भारत सरकार के मंत्री ने लोकसभा में इस जवाब को रखा है। इस जवाब एक सवाल के जवाब में इन्होंने दिया है कि हम जो आरक्षण जो है इतने लोगों को ही दे पा रहे हैं, जिसमें अनुसूचित जाति को हम दे रहे हैं टोटल पांच साल में seven point six five percent दे रहे हैं एस सी को, शेड्यूल ट्राइब्स को दे रहे हैं थ्री पॉइंट एट परसेंट और ओ बी सी को दे रहे हैं fifteen point nine two percent. ये कहाँ गया? ये मंडल का कमीशन था बाबा साहब का, जो स्पष्ट रूप से पहले से शेड्यूल कास्ट एस सी और एस टी के लिए आरक्षण दिया गया है। ये कौन सा, ये क्या मोदी और शाह आरक्षण हो गया क्या आज? इस आयोग का कौन सा क्या नाम इन्होंने दिया है, कौन सा आयोग के तहत इन्होंने आरक्षण का स्वरूप बदल दिया? ये एस सी एस टी O B C के आरक्षण को कैसे ये खत्म कर सकते हैं? ये ऐसा लगता है कि अब इन दोनों गठबंधनों ने मिलकर के तय कर लिया है कि बहुजन समाज को केवल वोट बैंक के रूप में इस्तेमाल करना है और एक तरफ हिंदू बनाएंगे और एक तरफ जातिगत अलग अलग बांट करके हम वोट दोनों ले लेंगे और दोनों ही वोट लेकर के बहुजन समाज पर अत्याचार और जुल्म करेंगे और इन्हें आगे नहीं बढ़ने देंगे। एक हमें नौकरी से रोक रहे हैं, एक हमें आरक्षण नहीं दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं दोनों ही मिलकर के हमें आगे बढ़ने से रोक रहे हैं और हमारे बच्चों को जो हमारे भविष्य हैं उन्हें निश्चित रूप से, जैसे एन डी ए की सरकार नौकरी देने से रोक रही है, अगर सिविल सर्विसेज में आरक्षण को आधा कर दिया गया, बस महाविद्यालयों में, विश्वविद्यालयों के अंदर हमारे लोगों को नौकरियां नहीं मिलती है, प्रोफेसर कोई बन नहीं पाते हैं, जितने सेंट्रल यूनिवर्सिटी है सेंट्रल यूनिवर्सिटी में हमारे लोग हैं ही नहीं, तो ऐसे स्थिति में कैसे हमारे लोग आगे बढ़ेंगे, कैसे हमारे बच्चे पढ़ेंगे, पढ़ लिख करके कैसे उनका भविष्य तय होगा। तो ऐसा लगता है कि इन दोनों सरकारों ने एक प्रमोशन रोक रहे हैं और एक हमारी नौकरी रोक रहे हैं, तो दोनों ही मिलकर के हमारे लिए कुआं खोद रहे हैं और ये काला कानून बना करके बहुजन समाज को रोकने का काम कर रहे हैं। bahujan samaj party आदरणीय बहन जी के नेतृत्व में, बहन जी ने स्पष्ट रूप से कहा है कि ऐसा घटना हो रहा है, इसको रोकने की जरूरत है और इसको हम किसी भी परिस्थिति में रोकने का काम करेंगे। तो हम लोग आज बिहार इकाई जो bahujan samaj party है अपने बिहार सरकार को आगाह करना चाहती है कि ऐसे मुद्दे को आप तत्काल प्रभाव से रोकिए और रोक करके जो हमें प्रमोशन में जो लाभ मिलना चाहिए था उन लाभों को देने का काम करें, नहीं तो bahujan samaj party बिहार में एक आंदोलन खड़ा करने का काम करें।